जैश्री कृष्ण साथियों, यादो सरकार चैनल पर आप सबका स्वागत है। अहीर रेजिमेंट पे सरकार और फोज का सबसे बड़ा जूट आज हम आपके सामने पेश करेंगे। जैसा कि आप लोगों को बताया था संसत के बजट सत्र में बिहार की बांका सीट से जनता दल के सांसत गिरधारी यादो जी ने लिखित में भारतिय सेना में अहीर रेजिमेंट से जुड़े चार सवाल पूछे थे। और बेजेपी सरकार ने ना केवल अहीर रेजिमेंट बनाने से मना किया बलकि एकदम कोरा जूट बोलते हुए कहा कि तल सेना में कोई भी जाती आदारित रेजिमेंट मौजूद नहीं हैं। और साथ ही सेना में भरती के लिए सभी वर्गों को समान अफसर प्रदान करते हुए परियाप्ट भरती निकाली जा रही है। लेकिन भाईयों बारतिय सेना में होने वाली जर्नल ड्यूटी सैनिक की भरती स्पोर्स कोटा को छोड़ कर में घोर जाती वाद और पीडी दर पीडी आरक्षन है जिसके सामने सविदान में पारित OBC, SC, SD आरक्षन भी पानी मांग जाता है Infantry यानि पैदल सैनिक, Artillery यानि तोप, Armored Cops जिनको टैंक रेजिमेंट बोला जाता है, Mechanized Infantry बक्तरवन और Engineer Cops के होने वाली जर्नल ड्यूटी सैनिक को छोड़ कर लगबग 70% भरती जाती धरम, समुदाय और शेत्र के नाम पर आरक्षित है ये लिस्ट Infantry Regiment की और इन में जिस जाती के फोजी की जगए खाली होती है, उसको सिर्फ उसी की जाती क्या फोजी ही भरा जाता है, और किसी जाती का नहीं सबसे पहले, सिक रेजिमेंट, इसमें 100% जट सिक होते है, बाकी कोई नहीं मराठा Light Infantry, जिसमें 100% मराठा लोग भरती हो सकते है, बाकी नहीं गोर्खा रेजिमेंट, इसमें सिर्फ गोर्खा ही भरती हो सकते है, हाल में कुमाईनी, गडवाली को थोड़ी भरती खुली है, बाकी कोई जाती नहीं गोर्खा की कुल साथ रेजिमेंट है अगली राजपूत रेजिमेंट इसमें सिर्फ 50% राजपूत, 30% गुर्जर, बाकी 20% में अहीर, ब्रामन, मुस्लिम, कायम खानी को छोड़ कर ही भरती हो सकते हैं बाकी कोई जाती नहीं पांचवी डोगरा रेजिमेंट इसमें 100% डोगरा, बाकी कोई नहीं छटी जात रेजिमेंट इसमें 89% हिंदू जात, बाकी 8.75% में अहीर, गुर्जर, राजपूत और बाकी 2.25% सब के लिए अगली राजपूतान राइफल्स, इसमें 40% राजपूत, 40% जाट, बाकी 20% में अहीर, गुजर और मुस्लिम सिख लाइट इन्फैंट्री, इसमें 100% दलित सिख जिनको मजभी रहा राम दसिया, बाकी जाती धरम के भरती नहीं पंजाब रेजिमेंट, इसमें 90% सिख और डोगरा, बाकी 10% सभी जातियों के लिए अगली करनेडियर्स रेजिमेंट, इसमें 64% में राजपूत, जाट और डोगरा, 20% मुस्लिम, बाकी 10% में अहीर, गुजर, मीना, गुजराती, बाकी 6% सब के लिए अगली कुमाव रेजिमेंट, इसमें 71% कुमावनी, 26.50% अहीर, और 2.5% राजपूत अगली रेजिमेंट, नागा रेजिमेंट, इसमें 50% नागा, कुमावनी 16%, गोर्खा 17%, गडवाली 17% जमू और कश्मीर राइफल, इसमें डोगरा और गोर्खा 75%, बाकी 25% में सिख और मुस्लिम, कायम खानी को छोड़ कर जमू और कश्मीर लाइट इंफेंट्री, सिर्फ इसी राजपूत के लिए 50% मुस्लिम, 20% डोगरा, सिख, लद्दाखी, 30% बाकी हिंदू, महार रेजिमेंट, 10% महार जाती के लिए, 90% सब के लिए गडवाल राइफल, इसमें 100% गडवाली, बाकी किसी की भरती नहीं, बिहार रेजिमेंट, इसमें 50% नामित, 5 राजजे, और पूरवांचल के 6 जिलिके, सभी लोग, और 50% केवल 4 राजजियों से, आदिवासी ही भरती हो सकते हैं पैरा रेजिमेंट, आज वे, ऐल इंडिया, ऐल क्लास हो चुकी है, लेकिन पहले इसमें मिक्स कमपनी होती थी, जिसमें आहीरों की भी विशुद कमपनिया थी ब्रिगेड ओफ गार्ड्स आजादी के बाद ये एक लोती All India All Class Infantry Regiment बनाई गई थी लेकिन आज इसको Mechanized Infantry में बदल दिया गया है लद्दाक स्काउट इसमें 100% लद्दाक के लोग भरती हो सकते हैं बाकी कोई नहीं अगली सिक्किम स्काउट इसमें 100% सिक्किम के लोग भरती हो सकते हैं बाकी कोई नहीं अगली अरुनाचल स्काउट इसमें 100% अरुनाचल परदेश के लोग ही भरती हो सकते हैं बाकी कोई नहीं और सबसे बड़ा मजाक है राश्टपती के अंगरक्षक जो कि सिर्फ जटसिक, हिंदु जाट और हिंदु राजपू जाती से ही भरती हो सकते है और किसी जाती के नहीं तो अब आप बताईए कैसे आपको लगाता जूट बोला जारा है सरकार और फोज के द्वारा सरकार इस तर पे किये जा रहे इस अपराद पे कौन कारवाई करेगा दोस्तो इसके लिए हमें लंबी लड़ाई करनी पड़ेगी और इसलिए ये लड़ाई आज से ही नहीं ये काफी सालों से चल रही है अहीर रेजिमेंट की मांग की तो सभी आप लोग इस मुहीम से जुड़े और इसको जादा से जादा फैलाए अहीर रेजिमेंट हक हमारा